नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Redmi Note का कोई भी सीरीज़ का फ़ोन है या फिर Mi का फ़ोन है, ये xiaomi का फ़ोन है, तो यहाँ पे आप कीबोर्ड के ऊपर अपनी फ़ोटो कैसे सेट कर सकते हैं या फिर इसका थीम चेंज कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे कीबोर्ड ओपन करेंगे और इस टाइप से ऑप्शन आएगा। तो ये जो एट द रेट है आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको थ्री फोर डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। थीम वाला सेक्शन है, थीम पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको अलग-अलग थीम देखने को मिल जाएंगे। आपको इस, इसका ये कलर अगर डार्क पसंद है तो ये वाला क्लिक कर लेंगे, अदरवाइज़ हम यहाँ पे वापस से चले जाएंगे। इसको पिंक करना है तो पिंक कर सकते हैं, ब्लू करना है तो ब्लू कर लेंगे। ये आपकी थीम है। बाकी अगर आपको प्लस करना है तो ये इस पर क्लिक कर लेंगे तो और भी काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग थीम्स देखने को मिल जाएंगे। तो इनमें से भी आप लगा सकते हैं डाउनलोड करके। अप्लाई पे क्लिक कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे इसका स्टाइल चेंज हो गया है कीबोर्ड का, ठीक है। और अगर कुछ और लगाना है तो वो भी आप लगा सकते हैं। इस टाइप से ये थीम चेंज हो गया है। अब हम यहाँ पे बैक कर लेंगे और यहाँ पे वापस से जाएंगे, थीम पे क्लिक करेंगे। अगर आपको वैसे ही आपके सिस्टम वाली थीम लगानी है तो ये वाली थीम है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और अगर आपको अपनी फ़ोटो लगानी है तो फ़ोटो के लिए जो गैलरी का ऑप्शन दिया गया है आप इस पर क्लिक कर लेंगे, अलाउ कर देंगे और यहाँ पे एक फ़ोटो है उसे सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे और इसका एरिया डिसाइड कर लेंगे कितना रखना है। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे और सेट करने के बाद कुछ इस टाइप का दिखेगा ये। अब बाकी यहाँ पे इफ़ेक्ट आ जाता है, इफ़ेक्ट वगैरह लगाने हैं, कुछ टाइपिंग करेंगे ना तो ये इस टाइप की ये आपको देखने को मिलेंगे, बबल्स हैं, ये है, तो ये लगा लेंगे। और फॉन्ट का स्टाइल यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं इसका, ठीक है। और इसके बाद अगर म्यूज़िक चाहिए तो म्यूज़िक लगा सकते हैं, स्टिकर चाहिए तो यहाँ पे कोई स्टिकर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं ऐसे। इसको यहाँ से कट कर लेंगे अगर नहीं चाहिए तो। बाकी यहाँ पे बटन आ जाते हैं तो बटन को यहाँ पे आप हाईलाइट कर सकते हैं इस टाइप से और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेंगे। ओपेसिटी को यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं। तो देख सकते हैं कीबोर्ड यहाँ पे आपका सेट हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी स्टाइलिश है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा और बैक कर लेंगे। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।